आज के video में हम पढ़ेंगे स्कूल लीडरशिप और मैनेजमेंट, यानी जो आपका S.L.M का पेपर है सेकेंड ईयर का, काफ़ी इम्पोर्टेंट टॉपिक है ये एक तरह का। अगर आप देखोगे टेन के टेन सब्जेक्ट तो कुछ तो ऐसे हैं जो आपके फर्स्ट ईयर से रिलेटेड हैं, लेकिन अगर आप S.L.M की बात करोगे तो ये आपके लिए नया सब्जेक्ट होता है सेकेंड ईयर में, तो इसलिए भी आपको यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा एक्स्ट्रा ध्यान देना पड़ता है क्योंकि पुरानी चीज़ों से काम नहीं चलता। तो देखेंगे यहाँ पर एक ही video में पाँचों यूनिट को मैं कवर करूँगी और कोशिश यही रहेगी कि जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं वो मैं आपको यहाँ पर बता दूँ और इन टॉपिक्स को आप ज़रूर पढ़े जाएं। हालांकि सारे टॉपिक्स पेपर में नहीं आएंगे, लेकिन जो भी टॉपिक्स मैं आपको यहाँ पर बता रही हूँ वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं, क्योंकि ये पिछले कई सालों के क्वेश्चन पेपर में देखे गए हैं कि इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो ट्रेंड जो बना होता है ना वो आगे भी चलता है, तो ट्रेंड जिस क्वेश्चन का बना है तो फिर वो क्वेश्चन आगे भी, आगे के लिए भी इम्पॉर्टेंट हो जाता है। तो यहाँ पर मैं आपको यूनिट वाइज बताऊंगी, यूनिट 1 2 3 4 5 पांचों यूनिट से बताऊंगी कि हर यूनिट में कौन से ऐसे टॉपिक है जिनको बिना पढ़े आप पेपर में बिल्कुल नहीं जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं video को और यूनिट 1 को। तो यूनिट 1 में सबसे पहले जो आएगा आपका टॉपिक वो है विद्यालय संगठन। तो आपको स्कूल ऑर्गेनाइजेशन क्या होती है ये पढ़े जाना होगा, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि एक स्कूल जो है वो एक इंसान से नहीं बनता। वहाँ पर भी स्कूल में टीचर्स हैं, बच्चे हैं, प्रिंसिपल हैं, तो पूरा एक ग्रुप जो होता है वो काम कर रहा होता है। तो इस तरीके से वो क्या है, एक ऑर्गेनाइजेशन है। तो आपको स्कूल क्या होता है, स्कूल ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है, फिर इसके कौन-कौन पार्ट्स होते हैं, ये सारी चीज़ें आपको पढ़ के जानी है। अगर आपको ये डिटेल में पढ़ना है तो आप प्लेलिस्ट में जाओ S.L.M की और वहाँ पर पांचों यूनिट जो है डिटेल में दी हुई है, तो आप वहाँ जाकर क्लियर कर लो। आप चाहे बुक से क्लियर कर लो, चाहे नेट से क्लियर कर लो, लेकिन क्लियर कर लो कि विद्यालय संगठन से रिलेटेड जो भी कि ये क्या होता है, इसका अर्थ क्या है, इसके क्या विशेषताएं हैं, ये सारी चीज़ें आप एक बार देख लो। उसके बाद आपका आएगा विद्यालय प्रबंधन। तो अब क्योंकि ये विद्यालय संगठन है, ऑर्गेनाइजेशन है, तो इसमें मैनेजमेंट भी तो होना चाहिए ना। तो कैसे मैनेजमेंट होना चाहिए, किन बेसिस पे होना चाहिए, कौन से सिद्धांत पे होना चाहिए। तो प्रिंसिपल ऑफ द विद्यालय प्रबंधन ये आपको ज़रूर पढ़े जाना है। अभी नीचे मैं आपको बता दूंगी कि कौन-कौन से प्रिंसिपल्स हैं। बाकी आप, मैं प्रिंसिपल्स के सिर्फ टॉपिक्स बताऊंगी, हेडिंग्स बताऊंगी, और अगर आप बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन में देखना चाहते हो तो फिर यूनिट 1 की video जाकर देख लो S.L.M की।
उसके बाद जो आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट टॉपिक है वो है प्रधानाचार्य एक विद्यालय प्रबंधक के रूप में, कि जो प्रिंसिपल है as a manager of the school. तो क्योंकि आप देखिए कि स्कूल जो है वो हमारा एक ऑर्गेनाइजेशन है मान लो, और उसके अंदर हमें करना है मैनेजमेंट। तो जो हेड है स्कूल का वो कौन है? प्रिंसिपल। तो मैनेजर की जो ड्यूटी है वो एक प्रिंसिपल ही निभाएगा ना स्कूल के अंदर। जैसे ऑफिस का अपना मैनेजर होता है, तो स्कूल का मैनेजर कौन है? प्रिंसिपल है। तो किस तरीके से हम देखते हैं प्रिंसिपल को, उसके हाथ में सारी पावर होती है, वो सबको एक साथ बांध के रखता है, टाइम टेबल शेड्यूल सारी चीज़ें उन्हें डिसाइड करनी होती है, स्कूल के रूल्स रेगुलेशन डिसिप्लिन मेंटेन करना, तो सारी चीज़ें वो ध्यान रखते हैं। तो ऐसे ही इसमें बहुत सारे पॉइंट्स आप ले सकते हो, और मैंने प्लेलिस्ट वाले video में तो 10-12 पॉइंट्स बता रखे हैं, आप चाहो तो वहाँ से 2-4 पॉइंट्स नोट कर लेना। अब आगे देखिए जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मतलब या तो 10 नंबर में या तो 5 नंबर का नोट ये आएगा ही आएगा। टी क्यू एम यानी संपूर्ण गुणवत्ता प्रबंधन क्या होता है, टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट। तो बात हो रही है स्कूल की, तो ये स्कूल से ही रिलेटेड है कि स्कूल के अंदर ऐसी क्वालिटीज़ हो, संपूर्ण गुणवत्ता हो, मतलब हर तरह की क्वालिटी होनी चाहिए वहाँ पे, क्वांटिटेटिव भी, क्वालिटेटिव भी, बिहेवियरल भी, मतलब हमारा बच्चा जब स्कूल में जाए तो उसको हर तरह के गुण मिले। एक परफेक्ट स्कूल की अवधारणा जो होती है वो यहाँ पर विकसित की जाती है। तो इसके अंदर डेफिनेशन वगैरह आप पढ़ लीजिएगा, टी क्यू एम ज़रूर पढ़ के जाइए। इसके अलावा आप देखेंगे यूनिट वन में आपके काफ़ी सारे बोर्ड्स के नाम दिए हुए हैं, जैसे S C R T, DIET, N D M C, N C R T, इसके अलावा भी B R C, C R C वगैरह दिए हुए हैं। तो आप एक बार उनको थोड़ा सा री रीड कर लें, लेकिन उसके अंदर भी जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए अगर मैं बताना चाहूँ तो वो एस सी आर टी है, जिसे आप डीपली पढ़ के जाओ, क्योंकि एस सी आर टी से आप खुद भी जुड़े हुए हो, है ना, तो ये आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि एस सी आर टी आएगा आएगा। फिर डाइट भी आपसे ही रिलेटेड है, एक एन डी एम सी कर लो और एन सी आर टी तो ज़रूर करके जाना है, क्योंकि ये तो पूरा हमारा पूरा ही सेंट्रल बोर्ड है, तो इसको पढ़कर ज़रूर जाइए। इसमें आप क्या क्या पढ़ सकते हो, एक तो इनके कार्य क्या होते हैं, दूसरा इनका अर्थ क्या है, और तीसरा इनकी फुल फॉर्म्स आप ज़रूर पढ़ के जाइए ताकि आप वहाँ पर लिख सको, और उस फुल फॉर्म से ही आप ना पूरा कॉन्सेप्ट भी क्लियर कर सकते हो पेपर में, क्योंकि कोई नई चीज़ ध्यान नहीं आती पेपर में लिखते समय, तो हम क्या करते हैं, शब्द को ही समझते हैं कि क्या कहना चाह रहा है ये शब्द, और उसके बाद लिख देते हैं। अभी मैंने आपको बताया था कि मैं विद्यालय प्रबंधन सिद्धांत आपको बता दूंगी, प्रिंसिपल्स जो कि ऊपर टॉपिक आया था। तो इसमें कौन-कौन से सिद्धांत होते हैं, मतलब किस बेसिस पर काम करता है ये स्कूल मैनेजमेंट। तो पहला नौकरशाही का सिद्धांत। अब नौकरशाही का मतलब ये नहीं है कि यहाँ कोई नौकर है और दूसरा मालिक। नौकरशाही का सिद्धांत है कि हर एक व्यक्ति अपनी नौकरी यानी जो उसका काम है उसके प्रति उत्तरदायित्व को निभाए।
अगर एक टीचर है स्कूल में तो उस टीचर को अपने टीचर वाले सारे उत्तरदायित्व निभाने हैं एज अ नौकर कि मैं इस काम के लिए रखा गया हूँ तो ये काम मुझे ईमानदारी से करना है। सेकंड आता है लोकतांत्रिक नेतृत्व का सिद्धांत। जो भी नेतृत्व कर रहा है वो कैसा हो, डेमोक्रेटिक हो, ना कि कैसा हो मोनार्की वाला हो। तो एक डेमोक्रेटिक जब मैनेजर या लीडर हमें मिल जाता है तो बाकी के जो समूह के मेंबर हैं वो भी मिलकर काम करते हैं। अभी प्रेरणा का सिद्धांत यानी टाइम टू टाइम जो है सबको मोटिवेशन मिलनी चाहिए, तभी जो है पूरा मैनेजमेंट है वो अच्छे से चल पाता है। लचीलेपन का सिद्धांत, ये टाइम के अकॉर्डिंग, सिचुएशन के अकॉर्डिंग अगर हमें चीज़ों को चेंज करना पड़े तो ऑफ कोर्स हम उन्हें चेंज कर सकें। यहाँ यूनिट वन आपका फिनिश हो जाता है और जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे मैंने आपको यूनिट वन के बता दिए और थोड़ा बहुत एक्सप्लेन भी किया है। और अगर आप ज़्यादा एक्सप्लेनेशन चाहते हो तो आपको पता ही है कि क्या करना है, प्लेलिस्ट में जाना है S.L.M की, और जो यूनिट आपको डाउटफुल लगती हो वहाँ पर जाकर आप डेफिनेटली क्लियर कर सकते हो और वहाँ पर आपको भर भर के पॉइंट्स मिल जाएंगे, क्योंकि वो जो नोट्स तैयार किए गए हैं वो दो तीन किताबों को इंटरनेट से, टीचर्स की मदद से, मतलब काफ़ी ज़्यादा उसमें मेहनत की गई है और तब जाके वो पॉइंट्स तैयार किए गए हैं, तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा काम आएंगे। फ़िलहाल ये जो video है इसे आप पूरा देखें कि हर यूनिट से कोई ऐसा टॉपिक छूट ना जाए आपसे जो पेपर में देखने को मिल जाए और फिर आपको लगे कि आपने तो ये पढ़ा ही नहीं। तो यूनिट टू स्टार्ट करेंगे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है यूनिट टू का, वह है कंफ्लिक्ट मैनेजमेंट यानी संघर्ष प्रबंधन। अभी इंटरनल में भी पेपर में आया हुआ था ये वाला क्वेश्चन, और इससे पहले अगर आप 2019 का पेपर देखोगे तो वहाँ भी आपको ये मिल जाएगा संघर्ष प्रबंधन का। तो पहली बात तो आपको पता होना चाहिए कि संघर्ष प्रबंधन होता क्या है। उससे पहले आपको पता होना चाहिए कि संघर्ष क्या होता है। तो संघर्ष क्या होता है, जब किसी एक चीज़ के लिए दो लोग लड़ रहे होते हैं तो ऐसे में क्या हो जाता है, कन्फ्लिक्ट हो जाता है, संघर्ष हो जाता है। तो अब इसको कम कैसे किया जाए ये पेपर में पूछा जाता है, यानी स्ट्रेटजीज क्या है, रणनीतियाँ क्या हैं। तो क्या कर सकते हैं हम ऐसे के लिए, अनुकूल अवसर हो कि सबको पार्टिसिपेशन का मौका मिले, सहयोग, सबको सहयोग मिले, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, सभी अभिव्यक्त कर सके जो उनके मन के विचार हैं, समझौता करना आता हो, सम्मान आदर करे दूसरे का, गाइडेंस मिले और चर्चा कर सके। तो इन तरीके से कन्फ्लिक्ट जो है उसे स्कूल के अंदर मैनेज किया जा सकता है। अब आता है आपका तनाव प्रबंधन। तो ये क्वेश्चन सिर्फ डायरेक्ट तो नहीं आ जाएगा कि तनाव प्रबंधन क्या होता है बताइए, या आ भी जाएगा तो आपको ये तो पता होना चाहिए कि तनाव क्या होता है, स्ट्रेस क्या होता है। तो स्कूल के अंदर, ये स्कूल की बात हो रही है तो ये स्कूल वाला ही तनाव है यहाँ पर। कैसे हो सकता है टीचर्स को एक्स्ट्रा काम दे दिया जाए या बच्चों को एक्स्ट्रा होमवर्क दे दिया जाए। तो इस तरीके से जो होता है टीचर स्टूडेंट और कई बार प्रिंसिपल भी अपने स्कूल को लेकर क्या हो जाता है, स्ट्रेस ले ले जाते हैं।
तो इसका मैनेजमेंट कैसे किया जाएगा स्कूल के अंदर? सकारात्मक संप्रेषण है तो पॉजिटिव कम्युनिकेशन हो सबके बीच में, एक दूसरे से बातचीत करें। समय प्रबंधन, टाइम मैनेज करके चलें। स्वयं के सच्चे मित्र बने। विवरणिका यानी डायरी राइटिंग कर सकते हो आप। समुदाय से सहायता ले सकते हो अगर किसी साइकेट्रिस्ट, डॉक्टर वगैरह की आपको ज़रूरत है तो। अब देखिए नेक्स्ट जो है इसमें वो है समय प्रबंधन यानी टाइम मैनेजमेंट। तो ये भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब ये पढ़ लेंगे आप। उसके बाद जो टॉपिक आता है कि व्यवसायिक नैतिकता क्या होती है। जो किसी भी व्यवसाय को हम चुनते हैं, चाहे वो टीचर हो, डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, नेता हो, कोई भी व्यवसाय हम चुनते हैं तो उसकी कुछ इथिक्स होती है, नैतिकताएँ होती हैं जो हमें माननी होती हैं। उसको ना मानने से हम पे कोई आ, केस नहीं लग जाएगा, लेकिन क्योंकि हमने वो व्यवसाय चुना है तो हमें मानना चाहिए, ऐसा मोरल कहता है। तो यहाँ पर आपको शिक्षक की, आप क्योंकि टीचर बनने जा रहे हो तो टीचर की मोरल जो वैल्यूज़ हैं या फिर व्यावसायिक नैतिकता है, प्रोफेशनल एथिक्स हैं, वो आपको पता होना चाहिए और इसी वजह से ये टॉपिक भी आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो जाता है। तो क्या क्या होने चाहिए भाई मोरल एथिक्स या फिर एजुकेशनल वोकेशनल एथिक्स? तो अच्छा व्यक्तित्व, पर्सनैलिटी अच्छी होनी चाहिए। वेशभूषा टीचर की बहुत ज़्यादा इम्पैक्टफुल होती है बच्चे के ऊपर। सर्वांगीण विकास पर बल दे टीचर ऐसा होना चाहिए। आदर्शवादी चरित्र उसका खुद का होना चाहिए। संस्कार और कार्य से उसको प्रेम हो। ये नहीं कि टीचिंग का वर्क तो ले लिया लेकिन टीचिंग करने में मज़ा आता ही नहीं है, तो फिर क्या फ़ायदा टीचिंग करने का। उसके बाद शिक्षक की जवाबदेही, अकाउंटेंसी भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके लिए, तो इसी से जुड़ा हुआ है, कोई बहुत अलग चीज़ नहीं है। एक टीचर किस चीज़ के प्रति जवाबदेह होता है, आप खुद सोचो ना। विद्यार्थी के रिकॉर्ड रखने होते हैं तो उसको, बालकों का अधिगम कि बच्चे ठीक से पढ़ें क्योंकि बच्चे उनके हाथ में होते हैं। विद्यालय और समुदाय की मध्यस्थता की विद्यालय और जो कम्युनिटी है उसको जोड़ के चलें, समय अनुसार कक्षा लेते रहें और नियमों का पालन करें। तो ये सारे जवाबदेही अकाउंटेंसी हैं टीचर के। ये चार पांच पॉइंट मैंने आपको बताए हैं, इसके अलावा बहुत सारे पॉइंट्स मैंने आपको एक्सप्लेनेशन वाली video में बताए होंगे। अभी देखिए यूनिट थ्री की तरफ चलते हैं और ये है आपका बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक कि कक्षा कक्ष प्रबंधन यानी जो क्लासरूम मैनेजमेंट है। अब आप एक टीचर हो, आपको एक क्लासरूम मिल रही है तो उसको मैनेजमेंट करना है उसका आपको, तो वहाँ पर मैनेजमेंट तो करना ही है। इसके साथ जो इम्पोर्टेंट टॉपिक जुड़ जाता है वो ये है कि उस मैनेजमेंट ये जो क्लासरूम है उसके डायमेंशंस क्या क्या हैं, आयाम क्या क्या हैं, तो आपको ये ज़रूर पढ़ के जाना है।
पहला भौतिक। भौतिक में क्या आएगा? क्लासरूम की जितनी भी भौतिक वस्तुएँ, चाहे वो table, desk, chair, black board, fan, window वगैरह है, इन चीज़ों का मैनेजमेंट। फिर सेकंड मनोवैज्ञानिक। मनोवैज्ञानिक में क्या होगा कि बच्चों को उनके अकॉर्डिंग सिखाना, किस स्तर के बच्चे हैं उस अकॉर्डिंग उनको क्लासरूम के अंदर पढ़ाना। फिर नैतिक, तो नैतिक में क्या होगा कि टीचर खुद भी एक लीडर की तरह होता है क्लासरूम में, तो खुद का भी व्यवहार उसका नैतिकतापूर्ण होना चाहिए ताकि बच्चे भी नैतिक बन सकें। फिर सामाजिक और सांस्कृतिक, कि वो समुदाय से बच्चों को जोड़ सके, समाज में बच्चों का समावेशन कर सके। तो ये चारों डायमेंशन आपको याद रखनी है कि ये चारों डायमेंशन क्लासरूम मैनेजमेंट ही हैं। नेक्स्ट है आपका कंस्ट्रक्टिविज्म क्लासरूम यानी रचनात्मक कक्षा कक्ष क्या होता है आपको ये पहले से भी पता है, अभी करिकुलम में भी मैंने आपको बताया था। कंस्ट्रक्टिविज्म क्या होता है कि नए ज्ञान का सृजन करना, चाहे पुराने की हेल्प लो या कोई नई टेक्निक यूज़ करो, चाहे बच्चा कोई टेक्निक नई ले आए या टीचर लेके आए, सबका क्या करना है, वेलकम. तो रचनात्मक कक्षा कक्ष में क्या होता है कि बच्चों को सक्रिय भागीदारिता होती है, बच्चों की एक्टिव क्लासरूम होता है ना, पॉजिटिव माहौल होता है, एनवायरनमेंट अच्छा होता है, पूर्व ज्ञान का प्रयोग होता है, ये सारी चीज़ें आपको इसके अंदर लिखनी है। समावेशी कक्षा क्या होती है, जिसमें हर प्रकार के बच्चों का समावेशन होता है। और सकारात्मक कौन सी होती है, जिसमें वही बच्चे बच्चों को डर ना हो और टीचर का मित्रतापूर्वक व्यवहार हो, ये सारे पॉइंट्स आपको इसमें लेने हैं। अभी मैं सिर्फ टॉपिक बता रही हूँ आपको, फुल फुल एक्सप्लेनेशन आप एक्सप्लेनेशन video में देख लो। उसके बाद जो इम्पोर्टेंट है यहाँ पर वो ये है कि अच्छे कक्षा कक्ष प्रबंधक के गुण क्या होंगे, कि क्लासरूम के अंदर कौन होगा मैनेजर, आप हो क्योंकि आप टीचर हो, आपको मिली हुई है क्लास, तो आपके अंदर कौन कौन से गुण होने चाहिए। तो शिक्षण अनुभव होना चाहिए, एक्सपीरियंस होना चाहिए, पर्याप्त ज्ञान होना चाहिए कि आप जो पढ़ाने आए हो आपको खुद को भी ज्ञान हो, आत्मविश्वास होना चाहिए, मिलनसारिता होनी चाहिए और अच्छा व्यक्तित्व होना चाहिए। तो ये सारे पॉइंट्स आप ध्यान रखेंगे पेपर के लिए। नेक्स्ट है भीड़ भाड़ वाली कक्षा का प्रबंधन कैसे करोगे। अगर बहुत ज़्यादा बच्चे हैं तो उनको सब डिवीज़न कर दो, रूल्स स्पष्ट कर दो, है ना, क्लासरूम के बाहर रूल्स लिखवा दो, बच्चों को मोटिवेट करो और एक्टिविटीज़ के थ्रू पढ़ाओ ताकि ज़्यादा बच्चे हैं तो एक्टिविटी ग्रुप में करवाओ। ये सारी स्ट्रेटजीज आप अपना सकते हो। फिर अनुशासनहीनता के कारण और उपाय बताने हैं कि बच्चा क्या क्यों इनडिसिप्लिन हो जाता है और फिर कैसे आप उनको ठीक करो। तो घर का माहौल हो सकता है और अरुचिकर शिक्षण विधियाँ हो सकती हैं जिनकी वजह से बच्चे नहीं पढ़ पाते और अनुशासन को नहीं मानते, या उनका पीयर ग्रुप अच्छा नहीं है तो भी हो सकता है। तो आपको फिर इसके उपाय भी बताने हैं। इसके बाद है कि कक्षा और विद्यालय में दुर्व्यवहार से निपटने के हस्तक्षेप, कि क्लासरूम में या जो स्कूल में बच्चे दुर्व्यवहार करते हैं उसे किस तरीके से निपटा जाए। तो एक तो उनको गाइडेंस दी जानी चाहिए, मार्गदर्शन मिले, प्रशिक्षण हो टीचर्स आ ताकि वो गाइड कर सके, मूल्य शिक्षा दी जाए, अभिप्रेरणा, मोटिवेशन मिले और रुचिपूर्ण शिक्षण विधियों का प्रयोग हो ताकि वो बच्चे पढ़ाई में जो है वो इंटरेस्ट ले सके। इसी के साथ यूनिट थ्री ख़त्म होता है और यूनिट फोर की हम बात करेंगे। तो यहाँ पर नेतृत्व लीडरशिप से रिलेटेड आपका ये वाला यूनिट है। तो इसके अंदर जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वो है टीम बिल्डिंग यानी दल निर्माण। इसका क्या महत्व होता है आपको ये बताना है कि हम क्यों टीम बनाकर काम करें, एज ए टीम काम करने के क्या फ़ायदे हैं, बेसिकली ये पूछा गया है। तो प्रभावपूर्ण संप्रेषण हो पाता है, प्रेरणा की भूमिका होती है, वैकल्पिक समाधान मिल जाते हैं क्योंकि ज़्यादा लोग हैं तो ज़्यादा समाधान मिल जाएंगे, टीम भावना का विकास होता है, उन्नत कार्य यानी कार्य काफ़ी अच्छे से हो पाता है। नेक्स्ट है आपका नेतृत्व की शैलियाँ, जो लीडरशिप है उसकी कौन-कौन सी शैलियाँ हो सकती हैं। तो ये सारे मैं सिर्फ पॉइंट्स आपको बता रही हूँ, अगर आपको डीपली एक्सप्लेन में जानना है कि ये क्या है तो आप यूनिट फोर की video जाकर देख सकते हो। आधिकारिक हो गया, अनुदेशात्मक, जनतंत्रीय, अहस्तक्षेपीय और परिवर्तनकारी। तो ये पांच तरह की लीडरशिप की क्या होती हैं, शैलियाँ होती हैं या फिर मेथड्स होते हैं। नेक्स्ट आपका टॉपिक है संप्रेषण यानी कम्युनिकेशन। तो आपने कितनी बार पढ़ा है कम्युनिकेशन को, यहाँ पर भी आपको वही पढ़ना है, आपको बताना है कम्युनिकेशन होता क्या है। फिर इसमें बाधाएं कौन-कौन सी आती हैं कम्युनिकेशन में, जैसे आप बच्चों से कम्युनिकेट कर रहे हो क्लासरूम में तो क्या बाधाएं आ सकती हैं, बाहर से शोर हो सकता है, इनडिसिप्लिन हो सकता है, है ना, और शब्दों का सही प्रयोग ना कर पाना, ये सारी बाधाएं होती हैं। फिर चरण कौन-कौन से स्टेप होते हैं, अर्थ और गुण। तो ये चार बातें आपको संप्रेषण के बारे में पढ़नी है। उसके बाद जो चीज़ पढ़नी वो प्रभावी नेता के गुण। प्रभावी नेता यानी बहुत ही, अ, इन्फ्लुएंसर कहते हो ना आप, तो इन्फ्लुएंसर जो लीडर है उसके कौन-कौन सी क्वालिटी होनी चाहिए, ये एज अ टीचर ही आपको बताना है क्योंकि क्लासरूम के अंदर आप ही लीडर हो। उसके बाद परिवर्तनकारी और अनुदेशात्मक, ये दो जो शैलियाँ मैंने ऊपर अभी बताई थी, इनमें प्रधानाचार्य और शिक्षक की क्या भूमिका है, किस तरीके से ये अपना रोल प्ले करते हैं स्कूल के अंदर, ये आपको बताना है। तो यूनिट फोर आपका यहाँ पे कंप्लीट और हम चलते हैं यूनिट फाइव की तरफ, जिसमें आपको बताना है कि संस्थागत योजना और नियोजन, मतलब किस तरीके से संस्था, जैसे ये स्कूल एक संस्था है तो इसके अंदर योजनाएं किस तरीके से बनाई जाती हैं और फिर किस तरीके से उन योजनाओं को पालन किया जाता है। तो सबसे पहले तो आपको कंसर्न एरिया बताना होगा कि कौन-कौन से एरिया के लिए आप योजनाएं बना सकते हो। तो स्कूल प्लांट सुधार, स्कूल की भौतिक चीज़ों के लिए, शिक्षा में सुधार के लिए, पाठ्यपुस्तक अतिरिक्त क्रियाएं जो होती हैं और सामुदायिक कार्यक्रम अगर आपको करने पड़े, कभी कुम्हार के, अ, वहाँ ले जाना हो, आपको बच्चों को दिखाना हो कि कैसे पोट्री की जाती है, किसी बागान में ले जाना हो, आपको फार्मिंग के बारे में बताना हो, तो इन सब के लिए आपको योजनाएं बनानी पड़ती हैं।
अब इसके चरण क्या होते हैं, ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है। चरण या प्रोसेस कह लो। तो पहले तो योजना की तैयारी करना, फिर आवश्यकताओं की पहचान कि किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी हमें इसमें, फिर संसाधनों का सर्वेक्षण करना कि क्या ये पर्याप्त मात्रा में है या नहीं, फिर योजना का एग्जीक्यूशन यानी कार्यान्वयन करना, और लास्ट में योजना का मूल्यांकन कि जो हमने योजना बनाई थी वो ठीक से काम की या नहीं की। अब आगे देखिए नेक्स्ट जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है यूनिट फाइव का, वो है एसडीपी यानी स्कूल विकास योजना। कैसे मतलब ऐसी योजनाएँ जिससे स्कूल का विकास हो। तो स्कूल में कौन सी ऐसी नीतियाँ योजनाएँ चलती हैं, दो चार आप खुद भी लिख सकते हो सोच कर भी, जैसे पीटीएम वगैरह कराई जाती है, एसएमसी मेंबर्स बनाए जाते हैं, फीडबैक लिया जाता है, इवैल्यूएशन रिपोर्ट तैयार की जाती है, मीटिंग्स होती हैं। तो इन सब के ज़रिए क्या होता है, स्कूल डेवलपमेंट प्लान जो है वो डेवलप किया जाता है। इसके अलावा आपको पढ़ना है समय सारणी यानी टाइम टेबल के फ़ायदे नुकसान, एक्चुअली में फ़ायदे ही पढ़ने हैं आपको। फिर मिड डे मील क्या है, क्यों लाया गया, इसके क्या फ़ायदे हैं, और एजुकेशनल ट्रिप कि आप एजुकेशनल ट्रिप बनाते समय किन बातों का ध्यान रखोगे और एजुकेशनल ट्रिप के क्या फ़ायदे हो सकते हैं। साथ ही साथ एक और जो इम्पोर्टेंट सा टॉपिक है छोटा सा, वो है विद्यालय प्रबंध सूचना प्रणाली एस एम I S. तो ये अगर आपको पेपर में देखने को मिल जाए तो घबराइएगा मत। इसका सीधा सा मतलब है कि स्कूल में एक ऐसी कमेटी बनाई जाए जो सभी सूचनाओं को क्या करे, प्रचार और प्रसार करे, ठीक है। तो इसके बारे में और डीपली पढ़ना हो, थोड़ा एक्सप्लेनेशन जाननी हो तो आप यूनिट फाइव की video देख सकते हो। उसके बाद जो लास्ट टॉपिक है वो है सामुदायिक सहभागिता या संसाधनों का प्रयोग। तो समुदाय यानी जो हमारे स्कूल के बाहर एक कम्युनिटी है, संग्रहालय है, बागान है, इन सबको हम कैसे यूज़ कर सकते हैं पढ़ाई के लिए या स्कूल से जोड़ सकते हैं। तो समुदाय से रिलेटेड क्वेश्चन आप देखोगे तो ट्रेंड बना हुआ है कि हर क्वेश्चन पेपर में आ रहे हैं ये क्वेश्चन, अगर आप पिछले क्वेश्चन पेपर्स दे चुके हो तो। तो ध्यान रखिएगा, इसको पढ़ के जाइए और आधी डेफिनेशन याद कर लीजिए उन टॉपिक्स की जो हर सब्जेक्ट में आ रहे हैं। जैसे सी सी ई, वो हर मतलब आने के चांसेस होते हैं, वो हर सब्जेक्ट में आ जाते हैं। सी सी आ गया, कम्युनिकेशन आ गया, शिक्षा आ गया, तो इन सब की एक एक डेफिनेशन ना परमानेंट वाली याद कर लो और हर पेपर में लिख के आ जाओ उसको, क्योंकि अगर एक बार वो याद रहेगी तो हमेशा के लिए याद रहेगी ना। तो इस तरीके से आप अपनी एग्ज़ाम की स्ट्रेटेजी बना सकते हो। और यहाँ पर आपका ये unit one two three four five S L M के पाँचों यूनिट मैंने यहाँ पर करा दिए हैं। और इवन जो ये समझ लो एक तरह से कि पूरा निचोड़ दिया है पाँचों यूनिट को, और जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं मेरे ख्याल से तो दो चार ही छूटे होंगे, बाकी सभी मैंने आपको यहाँ पर बता दिए हैं। तो ज़रूर इन सबको क्लियर करके पेपर के लिए जाएं।